अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट, कॉन्ग्रुएंसी के सेकंड पार्ट में हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो हम पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि हमने कॉन्ग्रुएंसी के फर्स्ट पार्ट में क्या किया था। हमने ये किया था कि कॉन्ग्रुएंसी जो होती है, कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन को एक्सप्लेन किया था, तो उसमें ए और बी क्या होते हैं और एन क्या होता है, ये इस बात को। सेकंड में हमने क्या किया था, कॉन्ग्रुएंसी को डिफाइन किया था, किसकी मदद से, कॉन्ग्रुएंसी टेबल की मदद से। तो थर्ड में हमने क्या किया था कि मसलन हमने ये एग्जांपल ली थी, इधर से हम फाइव लेते थे, टेन लेते थे, वो इसके साथ कॉन्ग्रुएंट होता था। और हमने स्टार्ट में जब कॉन्ग्रुएंट किया था, इनकॉन्ग्रुएंट को भी डिफाइन किया था। तो सिमिलरली हमने टेबल की मदद से भी कॉन्ग्रुएंट को, इनकॉन्ग्रुएंट को देखा। तो अभी हम नेक्स्ट क्या करेंगे, अभी हम नेक्स्ट ये करेंगे, ऑपरेटर देखेंगे कि इनके ऊपर किस तरह वर्किंग की जा सकती है कॉन्ग्रुएंसी के ऊपर। तो हम उसके ऊपर अभी बात करेंगे। तो उसमें हमारे पास टॉपिक क्या क्या होंगे। फर्स्ट में हमने स्केलर मल्टीप्लिकेशन देखनी है। तो कॉन्ग्रुएंसी तो अभी तक हमने क्लियर होगी है, तो ये डेफिनेशन लिखी रहने देता हूँ। तो अभी हम देखते हैं इसके ऊपर स्केलर मल्टीप्लिकेशन। ये देखें हमारे पास क्या होता है, अगर ये वाली कॉन्ग्रुएंसी हो, ये कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडलो एन, तो इसमें हम दो तरह से क्या कर सकते हैं, स्केलर को मल्टीप्लाई करवा सकते हैं इस कॉन्ग्रुएंसी के साथ। तो ये कॉन्ग्रुएंसी होती क्या है, फर्स्ट में ये देखें, ये कॉन्ग्रुएंसी इसके इक्वल होती है। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई करेगी तो फिर हम ये कहेंगे ये कॉन्ग्रुएंट है। ओके, तो फर्स्ट में मैं ये क्या कर सकता हूँ, ये देखें मैं किसी भी के के साथ इसे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, वेयर के क्या है, बिलोंग करेगा इंटीजर को। ये देखें अगर n divide कर रहा है a minus B को, फिर लाजमी बात है इसके साथ कोई भी इंटीजर मल्टीप्लाई करें तो फिर भी ये इसको डिवाइड करेगा। ओके, जब डिवाइड करेगा तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, कॉन्ग्रुएंसी को k A minus k B congruent है, जब इसका रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा, मॉडलो एन। इसको सिंप्लीफाई करें, के ए इधर जाके ये क्या हो जाएगा, के बी मॉडलो कहने का मतलब यह है कि a और b के साथ हम इधर क्या लिख सकते हैं, k लिख सकते हैं। k क्या हमारे पास होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। ठीक हो गया। फर्स्ट में हम ये देखें, हम इधर कर रहे हैं चेंजिंग, ये n के ऊपर मोड के अंदर है, उसके अंदर ऊपर चेंजिंग नहीं आई। ठीक है, अब हम इस तरह भी लिख सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि ये चीज क्या है, होल्ड करती है, तो ये भी होल्ड करेगी। सेकंड में हम स्केलर को किस तरह मल्टीप्लाई कर सकते हैं, हमारे पास यही है, n divide करेगा a minus B को। हमें पता है कि हम कोई भी नंबर ऊपर भी लिखें और नीचे भी लिखें, इधर भी k लिख दें और चलो इधर इधर मैं s लिख देता हूँ, तो इधर भी मैं s लिख देता हूँ, और ये भी क्या है, इंटीजर ही है। तो आप इसको सिंप्लीफाई जब करेंगे, ये इसको डिवाइड कर रहा है, ये लाजमी बात है, ऊपर नीचे हम कर रहे हैं ना मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवाइड कर रहे हैं, तो ये भी कंडीशन होल्ड करेगी। तो इधर से हम क्या लिख सकते हैं, S A minus S B congruent है जीरो मोड एन एस। तो जब इसे मजीद करेंगे तो हम ये लिख सकते हैं एन एस। तो हमने मल्टी जो स्केलर मल्टीप्लिकेशन दो तरह से कर ली है। किस तरह से, आप मसलन ए और बी के साथ भी किसी स्केलर को, इंटीजर को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो आपके पास ये कॉन्ग्रुएंसी इस कॉन्ग्रुएंसी की शेप में चली जाएगी। तो आप इस कॉन्ग्रुएंसी में इस कॉन्ग्रुएंसी में इस कॉन्ग्रुएंसी में आप किसी भी अनदर इंटीजर को या यही इंटीजर को आप जब इस इधर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आप इस तरह भी लिख सकते हैं, मोड के अंदर भी लेके जा सकते हैं। क्यों लेके जा सकते हैं, इस रूल की वजह से। तो अभी ये कब यूज करेंगे और ये कब यूज करेंगे, तो ये हमें उसी टाइम ही पता चलेगा जब हम इसे यूज करेंगे। तो अभी तो अभी मेरा मकसद सिर्फ ये आपको बताना है कि हम ये ये कर सकते हैं। जब भी हमें आगे जाके जिस तरह की हमारी सिचुएशन होगी, अगर हमने इस तरह मल्टीप्लाई करना है तो इस तरह कर लेंगे, अगर इस तरह मल्टीप्लाई करना है तो इस तरह कर लेंगे। ये वेरी इंपॉर्टेंट बात है, तो ये काइंडली ध्यान रखिएगा। तो ये हमारा मल्टीप्लिकेशन होगी। सेकंड में हम डिवाइड वाले रूल को देखते हैं कि डिवाइड क्या होगा। ये तो खराब कर सकते।
डिवीजन हम किस तरह कर सकते हैं कि अगर हमारे पास आ, कोई भी के ए हो कॉन्ग्रुएंट के बी मॉडलो हो, तो then हम इसे क्या कर लिख सकते हैं, ए कॉन्ग्रुएंट है बी मॉडलो ये एन हो तो ये भी एन होगा। ओके, तो इसमें क्या बात याद रखनी है, वेयर जिससे ये देखें इधर हमारे पास के था, इधर के नहीं है, तो इसका मतलब है कि इस कॉन्ग्रुएंसी में के से डिवाइड किया है। किससे डिवाइड किया है, के से डिवाइड किया है। तो जब के से डिवाइड करेंगे तो जब डिवाइड करेंगे तो एन पे भी अगर फर्क पड़ना चाहिए, अगर पड़ेगा तो किस तरह पड़ेगा, कब नहीं पड़ेगा, ये सारी चीजें देखते हैं। तो आपने क्या करना है, जिससे डिवाइड कर रहे हैं वो नंबर और ये जो मोड में है ये नंबर, इनका जी सी डी लेना है। इनका क्या लेना है, जी सी डी लेना है। तो वो डी आएगा, उस डी को इस एन से के साथ डिवाइड करना है। एन डिवाइड करेगा, सॉरी डी डिवाइड करेगा एन को। ये क्या है, किसी भी कांस्टेंट के साथ हम कॉन्ग्रुएंसी को डिवाइड करना सीख रहे हैं। अभी क्या करना सीख रहे हैं, डिवाइड करना सीख रहे हैं। तो जिस तरह मैं इधर एग्जांपल लेता हूं, मेरे पास ये एग्जांपल है फोर मॉडलो ये माइनस ठीक थ्री। फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारी कॉन्ग्रुएंसी है टू, ये माइनस फोर इधर आएगा तो सिक्स हो जाएगा, तो ये डिवाइड करेगा। तो अभी ये देखें ये वाला नंबर और ये वाले नंबर हम कॉमन नंबर पे डिवाइड कर सकते हैं। किस कॉमन नंबर पे डिवाइड कर सकते हैं, टू पे कर सकते हैं। जब हम इसे डिवाइड बाय टू करेंगे, डिवाइड बाय टू करेंगे तो टू से हम डिवाइड कर रहे हैं वो नंबर और ये नंबर थ्री, इनका जी सी डी क्या आ गया, वन आ गया। तो ये देखें इधर इसको टू से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, इसको टू से डिवाइड करेंगे तो माइनस टू आएगा। तो और थर्ड में हमने क्या करना था, थ्री को डिवाइड करना था डी पे। थ्री को जब डी पे डिवाइड किया वन पे तो वो थ्री ही आया। तो इसका मतलब है कि एन पे कोई फर्क नहीं पड़ा। इधर से हमें ये पता चला कि जब जी सी डी वन आएगा तो एन क्या रहेगा, एज it is रहेगा। चेंज कब होगा तो हम कोई अनदर एग्जांपल ले लेते हैं। इसी क्वेश्चन के ऊपर हम आ, क्या करते हैं, माइनस सिक्स मॉडलो फोर ले लेते हैं। ओके, तो ये देखें ये मोड है हमारा। अभी ये भी कॉमन नंबर टू पे डिवाइड हो रहा है, divide by two and G C D of and G C D of two पे डिवाइड करें, टू और फोर का जीसीडी क्या है, टू है। तो जब हम इसको टू से डिवाइड करेंगे तो ये वन आएगा, इसको डिवाइड करेंगे तो ये माइनस थ्री आएगा, और मोडलो ये देखिए फोर है, ये जीसीडी क्या आ रहा है, टू आ रहा है, टू फोर को डिवाइड करेगा तो टू आएगा। ये कॉन्ग्रुएंसी हमारी बन जाएगी। ओके ना, जब भी हम स्केलर से मल्टीप्लाई करेंगे तो इन्हीं बातों का ध्यान लाजमी रखिएगा, ये वाली चीज ये लिखना लाजमी लिखिएगा, लिख लिखते हुए भूलिएगा नहीं कि ये जब भी आप जिससे डिवाइड करो उसका जीसीडी एन के साथ लाजमी ले और इसके साथ उसे डिवाइड करें। ओके, तो ये था इसका स्केलर के साथ हम कॉन्ग्रुएंसी को जब हम डिवाइड करते हैं वो वाला रूल। तो थर्ड में हम करेंगे कॉन्ग्रुएंसी की एडिशन को। कॉन्ग्रुएंसी की एडिशन देखते हैं कब होती है कब नहीं होती। जब नहीं होगी तो हम ये जो मैंने स्केलर मल्टीप्लिकेशन वाला पीछे टॉपिक किया है उसको हम यूज करेंगे। तो अभी देखते हैं मेरे पास क्या टॉपिक, मेरे पास अगर हो ए कंग्रुएंट है बी मॉडलो एन के, और दूसरी मेरे पास हो सी कंग्रुएंट है डी मॉडलो एन के। ओके, बाद में हम इसे क्या लिख सकते हैं, इनको दोनों को ऐड। ये देखें ख्याल ये रखना है कि ये जो मोड के अंदर वाली वैल्यू है ना ये सेम होनी चाहिए। जब ये सेम होगी तब ही हम दो कंग्रुएंसी को क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो A left hand side left hand side में ऐड हो जाएगी कॉन्ग्रुएंसी की, दरमियान वाली इसमें ऐड हो जाएगी, इस तरह आपस में। तो मोड ये कॉमन है दोनों का, तो ये वैसे आ जाएगा। ओके, तो इसी तरह ही अगर आपके पास काफ़ी ज़्यादा दिए हैं, जिस तरह अगर मैं इसको जर्नल करता हूँ, ए कंग्रुएंट बी मॉडलो एन के, फर्स्ट ऑफ ऑल पहले हम इसका प्रूफ देख ले या रहने, चलो देख लेते हैं, आप लोगों को प्रूफ करना भी आ जाएगा क्या ये वाकई है।
ये देखो ये इफ है और ये then है, ये इफ है और ये then है। जब हम प्रूफ करेंगे तो प्रूफ करके फिर हम जनरलाइज कर देंगे इस थ्योरम को। तो प्रूफ क्या करेंगे, ये दोनों चीजें हमारे पास गिवन है, अगर ये होगा तो इधर से हम क्या लिख सकते हैं, एन डिवाइड करेगा ए माइनस बी को, ठीक है। एंड हम क्या लिख सकते हैं इधर से, एन डिवाइड करेगा सी माइनस डी को। और हमने ये चीज गिवन है और हमने प्रूफ क्या करनी है, ये वाली, ये कौन सी शेप है, एन डिवाइड करेगा a plus c minus b minus d को, ये वाली शेप है। ओके, तो अभी हम देखते हैं कि क्या ये शेप बना सकते हैं हम। ये हमारे पास चीजें गिवन है, ये चीज इसकी, ये क्योंकि इसको डिवाइड कर रहा है तो यूक्लिडियन लेमा की मदद से हम क्या कर सकते हैं, ये लिख सकते हैं n Q one and c minus d is equal to है एन क्यू टू। तो अभी हम अगर इन दोनों कॉन्ग्रुएंसी को ऐड करते हैं, ये अगर वन है और ये टू है, वन एंड टू को हम क्या करते हैं, चलो लिख देते हैं वन प्लस टू, तो हमारे पास आ जाएगा ये वाली चीज is equal to आएगा n Q one plus n Q two. Okay, हमारे पास ये आ गया। अभी हम इसको हमने बनाना कि ए प्लस सी, तो ये देखो ए प्लस सी और minus b minus d minus b minus d equal किसके है, एन कॉमन आ रहा है Q one plus Q two. Okay, तो इसको हम Q one plus Q two से भी, क्योंकि ये जो भी इंटीजर है तो इन इनको ऐड करेंगे तो वो भी इंटीजर ही होगा क्यू, तो a plus c minus b minus, तो इधर से हम क्या कह सकते हैं, एन डिवाइड करेगा a plus c b minus d। हमने इधर से ये लिखा था, इधर से हम ये लिख सकते हैं, हम ये लिख देंगे ए प्लस सी कॉन्ग्रुएंट है b plus d modulo n के। तो ये प्रूफ है। मैंने बस मैंने खुद कुछ नहीं किया, मैंने क्या किया, कॉन्ग्रुएंसी ये जो चीज हमें गिवन थी उन्हीं चीजों को यूज किया है और ये थ्योरम कर दिया। ओके, अभी मैं इस थ्योरम को कह रहा था जर्नल करना है मैंने, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसे मैं जर्नल, मैं प्रूफ तो नहीं उसका करूंगा, वैसे मैं जर्नल शेप लगा देता हूँ। जब आपके पास टू से ज्यादा कॉन्ग्रुएंसी होंगी तो आप उसे भी ऐड कर सकते हैं।
तो C E F modulo N, और क्या, तो इसी तरह ही ये चलेगा एस डब्ल्यू मॉडलो एन। तो अब इन सबको then क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, A plus C plus E plus one plus S congruent है B plus D plus one plus W modulo N। Okay हो गया ना। तो ये क्या हो गया हमारे पास, इस तरह हम ऐड कर सकते हैं। तो इसी थ्योरम को हमने अभी तक हमने ये जब हमारे पास सेम था तो हमने देखा कि हम ऐड कर सकते हैं। तो काउंटर में एग्जांपल में लेके चलता हूं, जब हमारे पास सेम नहीं होगा तो हम किस तरह इनको ऐड कर सकते हैं, हम क्या वर्किंग कर सकते हैं, उसके ऊपर मैं बात करता हूं। तो मेरे पास अगर डी एन हो और ये एम हो, M not equal to N, तो अभी मैं इस हाल में इस कॉन्ग्रुएंसी दो कॉन्ग्रुएंसी को ऐड नहीं कर सकता। इन सूरत हाल में मैं दो कॉन्ग्रुएंसी को ऐड नहीं कर सकता। तो अभी हमने इनको ऐड करना करना हो तो क्या करें इसके ऊपर वर्किंग के ये ऐड हो जाए। तो हम वर्किंग ये करेंगे, हमने हम ऐड तब ही कर सकते हैं जब ये सेम हो। तो कहने का मतलब है कि इस कॉन्ग्रुएंसी को मैं m से मल्टीप्लाई कर दूं दूसरे तरीके से। मैंने दो तरीके करवाए थे, वन और टू, जिसमें हम वन में कांस्टेंट को a और b के साथ मल्टीप्लाई करते थे। सेकंड में हम जब कॉन्ग्रुएंसी को मल्टीप्लाई किया था तो हमने इन दोनों के साथ और इसके साथ भी मल्टीप्लाई किया था, इसी वजह से हमने दोनों रूल को देखा था। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, इस कॉन्ग्रुएंसी को वन का नाम देता हूँ, इसे टू का नाम देता हूँ। इस कॉन्ग्रुएंसी में मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट कॉन्ग्रुएंसी में मैं m के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ, तो मेरे पास एम ए कॉन्ग्रुएंट है M B modulo M N आ जाएगा। और जब टू के साथ n को मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास c congruent है N D modulo M N आ जाएगा। ये देखो, ये जो हमारे पास थ्री और फोर बनी है, इसमें मोड के अंदर वैल्यू सेम होगी, ओके है ना, सेम होगी। तो अभी हम इस सूरत में इनको ऐड कर सकते हैं। इसी तरह ही आप जितना ही मर्जी कॉन्ग्रुएंसी होगी तो आप उनको इस तरह सॉल्व कर सकते हैं।
ओके, तो ये काउंटर हो गया हमारे पास। तो काइंडली इन बातों सारी को ध्यान में रखिएगा, ये आगे जाके बहुत तेज़ी से यूज़ होती हैं, बहुत क्विकली यूज़ होती हैं, तो उस टाइम ये बातें बताना मुनासिब नहीं होती छोटी छोटी, तो इसलिए मैं इन्हें ये आगे से पीछे वाला लेक्चर बनाने से बनाया कि क्योंकि मेरे से क्वेश्चन पूछे जा रहे थे कि ये किस तरह हो रहा है, ये कैसे हो रहा है, कॉन्ग्रुएंसी को आप जल्दी से सिंप्लीफाई कर देते हैं, कैसे कर लेते हैं। तो जिस तरह मैंने फर्स्ट में आपको तीन रूल बताए, ऐड कर लो, सब्ट्रैक्ट कर लो, डिवाइड करके जो रिमाइंडर आए वो लिख दो, ये तीन रूल बताए। मैं भी इन तीन तीन रूल को ही यूज़ करता हूँ, इसके अलावा कुछ और नहीं यूज़ करता। ओके है ना। तो आप लोग भी सारी चीज़ों को इसी तरह ज़हन नशीन कर लें तो आगे आप भी एक्सपर्ट इंशाल्लाह हो जाएंगे। तो इसके बाद हम कॉन्ग्रुएंसी की मल्टीप्लिकेशन के ऊपर बात करते हैं। मल्टीप्लाई कब होते हैं, तो वो भी बहुत सिमिलर इसी तरह ही है जिस तरह हमने एडिशन की है कॉन्ग्रुएंसी। तो हम देखते हैं कि वो क्या हो सकती है। अगर हमारे पास कॉन्ग्रुएंसी हो, A congruent B modulo N, C congruent D modulo N, तो हम क्या लिख सकते हैं, then हम इसको लिख सकते हैं ए कॉन्ग्रुएंट है ए को सी के साथ मल्टीप्लाई करके और बी को डी के साथ मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं। और ये ख्याल बस ये रखना है, जिस तरह एडिशन में रखा था इसी तरह इसमें रखना है। तो ये क्या होना चाहिए, सेम होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। फिर हम करेंगे तो इसका प्रूफ देख लेते हैं। प्रूफ मैं इधर डायरेक्ट करूंगा, जिस तरह मैंने उसका किया था, क्या कहते हैं, एडिशन के लिहाज से, उसी तरह इसका मल्टीप्लिकेशन के लिहाज से होगा। तो हम फॉर्म देख लेते हैं, इसकी फॉर्म क्या है। इसकी फॉर्म ये है A C minus B D. इसका मतलब A C minus B D, B D is equal to N time Q है। तो हमने इस जो गिवन इंफॉर्मेशन है इसमें हमारे पास क्या है, ए माइनस डी इक्वल है एन क्यू वन, और सेकंड में हमारे पास क्या है, सी माइनस डी इक्वल है एन क्यू टू। अभी हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमने ये चीज़ बनानी है, तो इधर से हम ए सी लेते हैं, तो ए सी किसकी इक्वल होगा, तो ए की वैल्यू इधर से फाइंड कर लो आप। ए की वैल्यू मैंने फर्स्ट में मैं ए की वैल्यू फाइंड करता हूँ इधर से, ए इक्वल हो गया N Q one प्लस बी के, और सेकंड में ये हमारे पास सी की वैल्यू हमने फाइंड करनी है N Q two plus B के। अभी हमने ए सी ले लिया, A C is equal to हो गया एन क्यू वन बी के और N Q two plus D के। इन सबको मल्टीप्लाई करो तो N square Q one Q two, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया एन क्यू वन डी, इसको इसके साथ किया एन बी क्यू टू, इसको इसके साथ किया प्लस बी डी आ गया। तो ये बी डी को इस तरफ ले आए इस, तो ये ये वाली चीज आ गई। और इन सब में से जो बाकी एक दो तीन थ्री टर्म बची हैं इनमें से एन को कॉमन ले लें, तो इनमें से कॉमन लिया Q one D plus B Q two. इन सा, इस सारे कांस्टेंट को किसका नाम दे दें, क्यू का नाम दे दें। तो ये हमारे पास आ जाएगा, ये एन क्यू आ जाएगा। ओके, ये सारी चीज किसके इक्वल है, क्यू के। तो इधर से हम क्या लिख सकते हैं, एन डिवाइड करेगा A C minus B D को, ओके, यूक्लिडियन लेमा की मदद से। तो इधर से हम कॉन्ग्रुएंसी लिख सकते हैं। तो ये हमारा प्रूफ कंप्लीट हो गया। अभी हम देखेंगे कि जनरल हमारे पास दो से ज़्यादा दी हुई हो कॉन्ग्रुएंसी तो उनको भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम। तो सी डी मॉडलो एन, तो इसी तरह एस कॉन्ग्रुएंट है डब्ल्यू मॉडलो एन, then हम इनको सबको मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं मॉडलो एन। ओके, ये भी सेटिस्फाई होगा। अगर आप थ्योरम को करना चाहते हैं प्रूफ तो जिस तरह मैंने अभी किया तो आप कर सकते हैं। तो ये अभी हम ये देखेंगे कि किस तरह की कॉन्ग्रुएंसी ये होगी तो वो उस हालत में मल्टीप्लिकेशन के काबिल नहीं होगी। तो जिस तरह हमने एडिशन के लिए लिया तो उसी तरह ही हम मल्टीप्लिकेशन के लिए लेते हैं, वही लेते हैं सी डी मॉडलो एम। तो इधर ये देखें ये सेम नहीं है मोड के अंदर, तो इसलिए इनको सेम बनाने के लिए वही आपने इसको एम से मल्टीप्लाई करना है, और इसे किससे n से मल्टीप्लाई करना है। ये ये जो हमारे पास दो कॉन्ग्रुएंसी बन गई है तो इनमें से मोड के अंदर वैल्यू सेम आ गई, तो इधर से हम क्या लिख सकते हैं, इनको मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं mod M n N M. Okay, I hope आप लोगों को समझ आई होगी कि आपने दो कॉन्ग्रुएंसी को मल्टीप्लाई करना है तो आपने किस बात का ख्याल रखना है कि अगर वो सेटिस्फाई रखना है और अगर वो बात सेटिस्फाई नहीं हो रही तो उसको सेटिस्फाई करवाने के लिए आपने क्या वर्किंग करनी है। तो I hope आप लोगों को समझ इस बात की आ गई होगी। तो इंशाल्लाह मैं कॉन्ग्रुएंसी के थर्ड पार्ट में दो बातों को और डिस्कस करूंगा, तो काइंडली आप इन बातों का ज़हन को क्या ज़हन में रखिएगा क्योंकि यही चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट है। तो अभी तक हमने किया क्या था, फर्स्ट में हमने कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन की थी, फिर हमने क्या किया था, कॉन्ग्रुएंसी टेबल बनाया, फिर उस कॉन्ग्रुएंसी टेबल की मदद से एग्जाम्पल की, उसके बाद हमने स्केलर मल्टीप्लिकेशन और स्केलर डिवीजन और कॉन्ग्रुएंसी की एडिशन और कॉन्ग्रुएंसीज की मल्टीप्लिकेशन के ऊपर बात की और काउंटर भी किया कि जब नहीं हो रही होगी तो हम किस तरह करवा सकते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे कि कॉन्ग्रुएंसी का हम कॉन्ग्रुएंसी की पावर ले सकते हैं, अगर ले सकते हैं तो किस तरह, मतलब कैसे हम प्रूफ करेंगे। तो इसके बाद एक और बात है जो मैंने फर्स्ट में कही थी, तो इंशाल्लाह हम दो बातों को इंशाल्लाह इस कॉन्ग्रुएंसी के थर्ड पार्ट में, लेक्चर के थर्ड पार्ट में डिस्कस करेंगे। Thank you, अल्लाह हाफिज़।